दोस्तों आज अगर YouTube पर हमारा चैनल ना होता तो शायद ये स्मार्टफोन हमारे हाथ में ना होता। दोस्तों यही स्मार्टफोन नहीं, जिस स्मार्टफोन से मैं वीडियो को इस समय शूट कर रहा हूं उस स्मार्टफोन को भी मैंने YouTube के पैसों से ही परचेज़ किया है। दोस्तों घुमा फिरा के बात करें तो अगर YouTube पर हमारा चैनल ना होता तो शायद हमें स्मार्टफोन चलाने का नसीब नहीं होता। दोस्तों स्मार्टफोन ही नहीं, ये जो आप सेटअप देख रहे हो जहाँ पर मैं वीडियो को शूट कर रहा हूँ ना, ये भी YouTube के पैसों से ही बनाया हुआ है। दोस्तों अब यहाँ पर बहुत सारे महानतम लोग कमेंट करेंगे कि भाई तुम्हारा चैनल मोनेटाइज है नहीं। तो भाई मैं आपको बता दूं कि जो चैनल पर आप हमें देख रहे हो ये चैनल तो नहीं मोनेटाइज, लेकिन इसके अलावा मेरा जो है एक पुराना चैनल है वो मोनेटाइज है, वहाँ से मैं अच्छा खासा पैसा जो है कमा लेता हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि YouTube पर चैनल कैसे बनाया जाता है, क्योंकि दोस्तों अगर मेरा भी YouTube पर चैनल नहीं होता ना तो आज शायद हमें स्मार्टफोन चलाने का मौका ही नहीं मिलता, क्योंकि मैं उतना अमीर आदमी नहीं हूँ, जो कि मेरा स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं है कि मैं स्मार्टफोन ख़रीद पाता। इसलिए जो है दोस्तों मैंने चैनल बनाया और अच्छा खासा पैसा कमा रहा हूँ और मेरे पास दो दो स्मार्टफोन है। तो आपको करना क्या है, बस आपको चैनल बनाना है, उस पर वीडियो अपलोड करना है। भाई क्या जाता है, महीने का आप जो है 239-300 रुपये का रिचार्ज कराते हो तो एक वीडियो डालने में यूट्यूब पर क्या जाता है। तो चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूं कि YouTube पर चैनल कैसे बनाया जाता है। तो चलिए हम चलते हैं, सबसे पहले अपने फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डर चालू करते हैं। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा और दोस्तों वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी से हमारा ये चैनल भी मोनेटाइज हो जाए तो आप लोगों के लिए एक जो है बहुत बड़ा गिव अवे करूँगा अगर मेरा चैनल ये मोनेटाइज हो जाता है उसी दिन जिस दिन मोनेटाइज हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं अपने फ़ोन का जो है स्क्रीन रिकॉर्डर चालू करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग साइड में देखिए, यहाँ पर हमारे फ़ोन का जो स्क्रीन रिकॉर्डर है चालू हो चुका है। तो आपको सबसे पहले जाना है यूट्यूब में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो है यूट्यूब ओपन हो चुका है। तो आपको सिंपली करना क्या है, आपको यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको एरो पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये मेरा चैनल दिखाई दे रहा है, आप लोग देख सकते हो bheem raj 543 सब्सक्राइबर्स है। तो भाई जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो, आगे भी बढ़ जाए। उसके बाद यहाँ पर आपको कोने में प्लस आइकन दिखाई देगा, तो सिंपली यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मैं जो है पिन डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैंने फिंगरप्रिंट लगा दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा क्रिएट अकाउंट, तो यहाँ पर आपको सिंपली क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद फॉर my self, तो आपको फॉर my self यानी कि आप खुद के लिए अकाउंट बना रहे हैं, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर आपको पहले जीमेल आईडी बनाना पड़ेगा। यहाँ पर मैं जीमेल बना रहा हूँ क्योंकि बिना जीमेल के YouTube channel बन ही नहीं सकता। तो यहाँ पर आपको अपना नाम दे देना है, जैसे कि bheem raj. यहाँ पर भीम फर्स्ट नेम में भीम, उसके बाद लास्ट नेम में राज, जो कि लास्ट नेम ऑप्शनल है, आप पहले में भी अपना पूरा नाम डाल सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं जीमेल आईडी बनाना सिखा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जैसे कि मेरा है 17 मई 2001। उसके बाद यहाँ पर मेल नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपना जीमेल आईडी जो है क्रिएट कीजिए, जैसे bheem raj 05757, यहाँ पर ये अवेलेबल होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर ये जो है अवेलेबल था इसलिए यहाँ पर नेक्स्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डाल देना है। तो दोस्तों पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको yes I am in पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर शो करेगा रिव्यू your account info, तो यहाँ पर आपको ध्यान से देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी को जो है, प्राइवेसी का जो टर्म्स है उसे आपको जो है कंफर्म करना होगा I agree पर यहाँ पर आपको क्लिक करके। तो यहाँ पर I agree पर क्लिक करो। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। उसके बाद जो है आपका जीमेल अकाउंट बन जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। उसके बाद आपका जीमेल अकाउंट जो है क्रिएट हो जाएगा। तो जब तक हमारा जीमेल अकाउंट क्रिएट हो रहा है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक से आप लोग देखिए यहाँ पर नया जीमेल अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो चुका है यूट्यूब पर। तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है, चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको चैनल कैसे क्रिएट करना है। अभी तक हमने सीखा जीमेल अकाउंट कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग सीख लेते हैं कि चैनल को कैसे बनाया जाता है। तो चैनल बनाने के लिए सिंपली आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा your channel, तो सिंपली यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही your channel पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर पहला है पिक्चर, तो यहाँ पर सिंपली आप क्लिक करके जो है आप अपना जो है लोगो सेट कर सकते हो। जैसे कि अभी ये हमारा नया फ़ोन है तो इसमें फिलहाल कोई लोगो नहीं है, तो लेकिन यहाँ पर आप जो है क्लिक करके सेट कर सकते हो। उसके बाद बैक आना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेम दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको उस नेम को डालना है जिस नेम से आप चैनल बनाना चाहते हो। ये ज़रूरी नहीं है कि दोस्तों कि जो आपका नाम है उसी नाम से चैनल बना लो, बना भी सकते हो, लेकिन आपकी इच्छा है, सबकी अपनी अपनी अलग अलग मर्जी होती है। तो यहाँ पर मैं आपको जस्ट दिखाने के लिए यहाँ पर मैं bheem raj ही रखूँगा। उसके बाद सेव पर क्लिक कर दूँगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा हैंडल, यानी कि एक तरीके से जो है कस्टम URL है। पहले 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने के बाद मिलता था, अब चैनल बनाते ही मिल जा रहा है, तो अच्छी बात है। तो यहाँ पर आपको जो है इसे ले लेना है, जैसे कि bheem raj, यहाँ पर देखते हैं ये अवेलेबल है या नहीं। फिलहाल ये अवेलेबल नहीं है क्योंकि मेरे चैनल का ये है ऑलरेडी से। तो यहाँ पर देखिए this handle is taken, यहाँ पर दूसरा जो है रिकमेंड कर रहा है। तो यहाँ पर मैं दूसरा यहाँ पर डाल देता हूँ bheem raj 99, उसके बाद सेव पर क्लिक करता हूँ तो ये भी टेकन यानी कि लिया हुआ है, तो यहाँ पर 0099। उसके बाद यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका सारा कंप्लीट हो गया है। अब बारी आती है चैनल को बनाने के लिए। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा क्रिएट चैनल, तो सिंपली आप इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपका चैनल जो है क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिए आपका चैनल क्रिएट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट, चैनल, अबाउट, यहाँ पर सब कुछ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिए चैनल क्रिएट 7 मई, तो यहाँ पर चैनल तो क्रिएट हो चुका है। दोस्तों चैनल बनाना तो हम लोगों ने सीख लिया है, लेकिन दोस्तों चैनल बनाने के बाद कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग भी होती है जिसे आपको अपने चैनल पर अप्लाई करना ही होता है। अगर आप नहीं करोगे तो आपका जो है चैनल कभी ग्रो नहीं होगा। तो वो कौन कौन सी सेटिंग है जिसे नए चैनल पर अप्लाई करना ही पड़ता है, तो अगर आप लोग उसे जानना चाहते हो, उस वीडियो को देखना चाहते हो, मैंने complete step by step video में बताया है कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट सेटिंग होती हैं जिसके बिना आपका चैनल जो है अधूरा है। तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि YouTube channel को बनाने के बाद चैनल को phone number से वेरीफाई भी करना पड़ता है, नहीं तो आप अपने YouTube video पर थंबनेल नहीं लगा पाओगे और ना ही आप अपने चैनल पर जो है 15 मिनट से ज़्यादा की वीडियो अपलोड कर पाओगे। तो उसके लिए आपको चैनल को वेरीफाई करना पड़ता है। अगर आपको नहीं पता है कि YouTube channel को कैसे वेरीफाई किया जाता है तो उस टॉपिक पर भी मैंने वीडियो बना दिया है और उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको एंड स्क्रीन में, इस वीडियो के एंड में भी आपको जो है दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। THANKS FOR WATCHING THIS VIDEO. जय हिंद, वंदे मातरम।